गाइस अभी के टाइम में देखा जाए तो इंडिया पर जो 5G स्मार्टफोन मिल रहा है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के आसपास। और दोस्तों हाल फिलहाल में चाइना पर रियलमी ने बहुत ही सस्ते में 5G स्मार्टफोन को लॉन्च कर दिया है, जिसका नाम रखा है रियलमी V11। इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो मैं कार्ड में डाल दूंगा, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हो। ऐसे भी गाइस मोटो की तरफ से काफ़ी सारा रूमर्स वगैरह आ रहा है। मोटो ने टेन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास दोस्तों 5G स्मार्टफोन को लॉन्च करने वाला है। मोटो का जो स्मार्टफोन होता है काफ़ी अच्छा खासा, क्योंकि उस स्मार्टफोन के अंदर मिलने वाला है स्टॉक एंड्रॉइड, और स्टॉक एंड्रॉइड कितना अच्छा खासा है आप सभी को पता है। गाइस आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ मोटोरोला की तरफ से अपकमिंग 5G स्मार्टफोन जो बहुत ही सस्ते में देखने को मिल जाएगा, जिसका नाम होने वाला है Moto G40। और ये जो स्मार्टफोन है दोस्तों काफ़ी अच्छा खासा Specification के साथ आने वाला है। आज इस वीडियो में इसका Specification और स्मार्टफोन कब इंडिया पर देखने को मिलेगा और स्मार्टफोन का Price इंडिया में कितना होगा, सब कुछ दोस्तों डिटेल में शेयर करने वाला हूँ। तो कैसा होने वाला है Moto G40 ये जानने के लिए ये वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखते रहिए। हेलो गाइस, मैं हूं संजॉय, आप देख रहे हैं mr Sanjoy YouTube channel. स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करना, उसी के साथ साथ जो मेरे नए मेहमान हो अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑल में क्लिक करिए। पहला बात कर लेते हैं Moto G40 का डिज़ाइन के बारे में। स्मार्टफोन का जो डिज़ाइन होने वाला है काफ़ी अच्छा खासा है। ऐसे भी गाइस हर बार की तरह स्मार्टफोन के अंदर आपको देखने को मिलेगा पॉलीकार्बोनेट का बॉडी और स्मार्टफोन के पीछे की तरफ रहने वाला है triple camera setup, LED flash और फिंगरप्रिंट सेंसर। और फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए तो स्मार्टफोन आने वाला है वाटर ड्रॉप नॉच के साथ। क्योंकि गाइस मुझे लगता है स्मार्टफोन का जो डिजाइन होने वाला है Price के हिसाब से ठीक ठाक। इसके बाद जान लेते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। स्मार्टफोन आने वाला है 6.5 इंच HD plus display के साथ और यहाँ पर रहने वाला है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। अगर स्मार्टफोन के अंदर फुल HD plus display होता तो काफ़ी अच्छा खासा होता। तो आपको क्या लग रहा है स्मार्टफोन के बारे में Comment बॉक्स में जरूर बताना दोस्तों। इसके बाद जान लेते हैं स्मार्टफोन की सबसे बड़ा हाईलाइटेड फीचर्स के बारे में, जो है गाइस इसका प्रोसेसर। स्मार्टफोन आने वाला है क्वालकॉम की तरफ से फोर सीरीज का 5G प्रोसेसर के साथ। फोर सीरीज का एक नया प्रोसेसर आया है जो 5G को सपोर्ट करता है, जो है 480। और ये चिपसेट काफ़ी अच्छा खासा होने वाला है। एक ऑक्टा कोर चिपसेट है, इसका जो क्लॉक स्पीड रन करने वाला है टू गीगाहर्ट्ज़ में। स्मार्टफोन के अंदर आप बहुत ही आसानी से पबजी मोबाइल, फ्री फायर और दोस्तों कॉल ऑफ ड्यूटी वगैरह ऐसे जो ग्राफिक गेम को बहुत ही आसानी से आप खेल पाओगे। इसके बाद जान लेते हैं स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। स्मार्टफोन आने वाला है फाइव थाउजेंड एम एच बैटरी के साथ और इनबॉक्स आने वाला है एटीन वाट का चार्जर के साथ। इसके बाद जान लेते हैं स्मार्टफोन की कैमरा के बारे में। स्मार्टफोन आने वाला है पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ। इसका जो प्राइमरी सेंसर होने वाला है 48 मेगापिक्सल, उसी के साथ 5 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड लेंस के लिए और 2 मेगापिक्सल है डेप्थ सेंसर के लिए। और इसका जो सेल्फी कैमरा होने वाला है 13 मेगापिक्सल। ऐसे भी गाइस मोटो का कैमरा काफ़ी अच्छा खासा होता है, अब मान के चल सकते हो Moto G40 के अंदर जो कैमरा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा काफ़ी अच्छा खासा। इसके बाद जान लेते हैं स्मार्टफोन की स्टोरेज वेरिएंट के बारे में। काफ़ी सारा रूमर्स वगैरह आ रहा है। स्मार्टफोन जो एक ही वेरिएंट स्टोरेज के साथ आने वाला है six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट, और इसका लोअर वेरिएंट भी आ सकता है। ये रूमर्स के मुताबिक मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ।
ऐसे भी गाइस स्मार्टफोन आने वाला है इनबॉक्स एंड्रॉइड 11 के साथ। यहाँ पर डेडिकेटेड सिम स्लॉट और 3.5 mm ऑडियो जैक भी देखने को मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा खासा Specification ऑफर कर रहा है। इसके बाद जान लेते हैं स्मार्टफोन का Price के बारे में। काफ़ी सारा रूमर्स वगैरह आ रहा है स्मार्टफोन का जो Price होगा टेन थाउजेंड रुपीज़ लेकर थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर। ऐसे भी गाइस मुझे लगता है स्मार्टफोन का Price होना चाहिए ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ के अंदर, क्योंकि गाइस पहले दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर कैमरा काफ़ी अच्छा खासा मिल रहा है, फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी भी मिल रहा है। उसी के साथ देखा जाए तो स्मार्टफोन के अंदर फाइव जी का चिपसेट भी मिल रहा है और दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको काफ़ी अच्छा खासा डिजाइन भी देखने को मिल जाएगा। इसलिए दोस्तों मुझे लगता है स्मार्टफोन का Price होना चाहिए ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ के आसपास। तो आपको क्या लग रहा है स्मार्टफोन का Price कितना होना चाहिए, Comment बॉक्स में जरूर बताना दोस्तों। इसके बाद बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की लॉन्च डेट के बारे में। स्मार्टफोन काफ़ी सारा सर्टिफिकेशन वेबसाइट के ऊपर लिस्टिंग हो चुका है और दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है स्मार्टफोन फरवरी के लास्ट वीक में या मार्च के फर्स्ट वीक में आपको देखने को मिल जाएगा। ऐसे भी गाइस इसका लॉन्च डेट अभी तक कंफर्म नहीं है, ये दोस्तों लिंक्स के मुताबिक मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ऐसे भी गाइस ये था कुछ इन्फॉर्मेशन Moto G40 के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारा डाउट क्लियर करा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करना, उसी के साथ साथ जो मेरे नए मेहमान हो अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑल में क्लिक करिए। अगर आपका कुछ भी सवाल वगैरह स्मार्टफोन के बारे में मुझे Instagram पर फॉलो भी कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलता है अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए bye friends, take care friends.